Hello and welcome, Times Now Navbharat देख रहे हैं आप। fit india का सुपरहिट बुलेटिन लेकर हाजिर हैं हम। मैं हूं आपके साथ श्वेता भट्टाचार्य।
नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है fit india के सुपरहिट बुलेटिन में। आपके साथ मैं हूं ज्योति मिश्रा। और देखिए श्वेता के साथ मैं काफी दिन तक अयोध्या में रही और उसके बाद एक बार फिर नोएडा स्टूडियो से भी आप सबका स्वागत करते हैं। सुबह के वक्त आज ठंड बहुत ज्यादा दिल्ली एन सी आर में है
और अयोध्या में भी इतनी ठंड झेल कर ज्योति देखिए रामलला के दर्शन कर कर लौटी हैं। आज हमारे साथ fit india के सुपरहिट बुलेटिन में है और ज्योति फॉर्मेट तो वही है हमारा, तो अगले एक घंटे तक हम तमाम वो खबरें अपने दर्शकों को दिखाएंगे जो आपके लिए जाना बेहद ही जरूरी है। तो अगले एक घंटे के लिए बने रहिए हमारे साथ।
तो देखिए श्वेता, क्योंकि मैं जिक्र इससे पहले ठंड का कर रही थी कि किस तरीके से आज ठंड का एहसास जो है वो कभी कोहरा कभी ठंड बहुत ज्यादा फील होता है, लेकिन लोगों को जिस मौसम का बेसब्री से इंतजार था यानी कि स्नोफॉल का, बर्फबारी का, वो भी आ चुका है। जम्मू से लेकर उत्तराखंड, हिमाचल तक में बर्फबारी देखी गई है।
बिल्कुल, लेकिन फिलहाल देखिए शुरुआत तो हम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की खबर से करते हैं, जहां पर एक बार फिर से इलाहाबाद यूनिवर्सिटी इसलिए सुर्खियों में है, यहां जमकर बवाल हुआ है। बवाल क्यों हुआ है? दरअसल एक छात्र का वीडियो वायरल हुआ है जिसने प्रॉक्टर पर गंभीर आरोप लगाए हैं और रिपोर्ट एक आपको दिखाते हैं, देखिए जरा।
ये तस्वीरें प्रयागराज की हैं, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, जहां छात्र के साथ बदसलूकी की गई। प्रॉक्टर पर रैगिंग का आरोप लगाते हुए छात्रों ने बवाल काट दिया।
देते हैं, बहुत मार
पीड़ित छात्र का रोते हुए वीडियो भी वायरल हो रहा है, जिसमें वो अपनी आप बीती बता रहा है।
वह प्रॉक्टर ऑफिस बुलाया जाता है और उसके बाद प्रॉक्टर ऑफिस बुलाकर मुझे मारा जाता है और उसके बाद मेरे पैंट खुलवाया जाता है तथा मेरे साथ बदतमीज़ी की जाती है, मुझे मेरे साथ अश्लीलता करते हैं और उसके बाद मुझे गलत तरीके से छुआ जाता है, माँ बहन की गाली देते हैं, बहुत मारते हैं।
प्रॉक्टर ने सारी हदें पार कर दी। रैगिंग के बहाने छात्र के साथ अश्लीलता की गई। प्रॉक्टर के खिलाफ शिकायत भी दर्ज कराई गई, लेकिन कुछ नहीं हुआ।
मैं बहुत आहत हूँ इससे। मैंने इनके खिलाफ एंटी रैगिंग का मामला भी दर्ज करवाया था कि मेरे साथ कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। मैं बस यही कर दूँ, आत्महत्या कर लूँगा अगर मेरे साथ कुछ गलत हुआ तो।
छात्र के साथ गलत हुआ तो साथियों ने हंगामा कर दिया। छात्र प्रॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। तो वहीं अखिलेश यादव ने फौरन ट्वीट किया और कहा कि राष्ट्रपति मामले का संज्ञान ले, आरोपियों पर कार्रवाई करें। छात्र आहत है, कह रहा है कि न्याय नहीं मिला तो वो जान दे देगा, लेकिन यूनिवर्सिटी प्रशासन पूरे मामले से अनजान बना है। ऐसे में छात्र के साथ कुछ हुआ तो जवाबदेही किसकी होगी, ये बड़ा सवाल है।
तो देखना आपने किस तरीके से इस छात्र ने प्रॉक्टर पर आरोप लगाए हैं। अब देखिए आगे कार्रवाई क्या होती है। लेकिन मध्य प्रदेश की अब बात करें, मध्य प्रदेश के इंदौर से देखिए एक खौफनाक वीडियो जो है वो सामने आया है। बदमाशों ने घर के बाहर खड़े वाहनों को निशाना बनाया है और इस वारदात का वीडियो अब जाकर सामने आया है।
बिल्कुल, और ये वीडियो आप भी देखेंगे तो दंग रह जाएंगे। बहुत ही हैरान कर देने वाली तस्वीरें सामने आई हैं और वाकई क्या मामूली सा जो विवाद है वो इतना बड़ा बन सकता है, इन तस्वीरों को देखकर आप ये सोचने को मजबूर होंगे।
तस्वीरें एम पी के इंदौर शहर की हैं, जहां देर रात बदमाशों की दबंगई का खतरनाक वीडियो सामने आया। वीडियो में दो शख्स दिख रहे हैं, वो एक लाल रंग की स्कूटी पर कुछ डालते हुए नजर आ रहे हैं। पहले एक शख्स स्कूटी पर पेट्रोल का तेल डालता है, फिर दूसरा शख्स माचिस की तीली जलाने लगता है। देखिए कई सेकंड्स तक वो माचिस जलाने की कोशिश करता है, फिर दूसरा साथी आता है, फिर दोनों माचिस जलाने लगते हैं। काफी देर तक दोनों शख्स यही करते दिखते हैं। बहुत देर तक कोशिश करने के बाद भी माचिस नहीं जलती तो दोनों पहले कुछ बात करते हैं और फिर गली में चले जाते हैं, जिसे देखकर पहले तो ये लगता है कि ये शायद चले गए हैं, लेकिन चंद ही मिनटों में दोनों फिर वापस आते हैं। एक बार फिर से स्कूटी पर पेट्रोल डालते हैं और दूसरा शख्स किसी कपड़े में आग लगाकर लाता है, जिसे स्कूटी पर फेंक देता है और ये करते ही दोनों वहां से भाग खड़े होते हैं। स्कूटी में तेज धमाके के साथ आग लग जाती है। स्कूटी पूरी तरह से जलकर खाक हो जाती है। वीडियो में दिख रहे बदमाशों की पहचान आयुष और बच्चू के नाम से हुई है। दोनों ने मामूली लड़ाई झगड़े के बाद इलाके में रह रहे मन्नू लाल कश्यप के घर के बाहर खड़े तीन वाहनों को बदमाशों ने आग के हवाले कर दिया। ये पूरी वारदात गली में लगे सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई, जिसके आधार पर पुलिस दोनों आरोपियों की तलाश कर रही है।
गिर दीपक, और गिर, और गिर, और गिर, मिट्टी गिर, और बार मिट्टी गिर, मिट्टी गिर।
तो वहीं वाहन में आग की दूसरी घटना नोएडा से सामने आई है, जहां चलती कार में आग लगने से कोहराम मच गया। कार में लगी भीषण आग को ट्रैफिक पुलिसकर्मियों ने बुझाया, साथ ही कार में मौजूद लोगों की जान भी बचाई।
और चलिए अब अगली खबर आपको दिखाते हैं जो महाराष्ट्र के ठाणे से आई है, जहां केमिकल फैक्ट्री में देखते ही देखते भीषण आग लग गई। और आग सोचिए अगर केमिकल की फैक्ट्री में लगी है तो कितनी तेजी से जो है वो भड़कने लगी कि इसकी लपटें बहुत दूर से देखी जा रही थी।
वहीं लखनऊ में भी आग ने जमकर कोहराम मचाया है, तांडव मचाया है। दोनों शहरों से आई तस्वीरें आपको दिखाते, देखिए आग के तांडव की ये तस्वीरें।
महाराष्ट्र के ठाणे में उस वक्त हड़कंप मच गया जब एक केमिकल फैक्ट्री की बिल्डिंग में भीषण आग लग गई। आग इतनी भयानक थी कि आग ने बिल्डिंग के कई फ्लोर को अपनी चपेट में ले लिया। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि आग लगने के बाद केमिकल फैक्ट्री की बिल्डिंग से काले धुएं का गुबार पूरे आसमान पर छा गया है। वहीं आग की लपटें जिस तरह से उठ रही हैं उसे देखकर लोग भी सहम गए। आग इतनी भयानक थी कि इसकी तस्वीरें दूर से भी देखी जा सकती थी।
आग की वजह से जहां केमिकल फैक्ट्री को बड़ा नुकसान पहुंचा है, तो वहीं बिल्डिंग के कई फ्लोर भी जलकर तबाह हो गए हैं। आग की एक और घटना ने यू पी की राजधानी लखनऊ में सनसनी फैला दी। आग की ये घटना घटी थी लखनऊ के गोमती नगर रेलवे स्टेशन पर, जहां रेलवे स्टेशन पर काम कर रही एक क्रेन में अचानक आग लग गई। इसके बाद स्टेशन पर अफरा तफरी मच गई। आग इतनी भयानक थी कि पूरी क्रेन जलकर खाक हो गई। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की गाड़ी ने क्रेन में लगी आग पर काबू पाया।
और चलिए अब अगली खबर आपको नोएडा की दिखाते हैं, जहां एक बार फिर से पार्किंग को लेकर जमकर विवाद हुआ। विवाद कुछ दबंग युवकों और पार्किंग कर्मचारियों के बीच हुआ। ये पूरा मामला बताया जा रहा है गाड़ी सही पार्किंग न किए जाने को लेकर शुरू हुआ। नोएडा के सेक्टर अठारह का ये मामला है।
बिल्कुल, हंगामा और मारपीट का वीडियो जो है वो वायरल हो रहा है। वहीं पुलिस मामले में केस दर्ज आगे की कार्रवाई करने में जुटी हुई है। रिपोर्ट आपको दिखाते हैं, देखिए जरा।
मारपीट और हंगामे का ये वीडियो नोएडा के सेक्टर अठारह से सामने आया है, जहां पार्किंग को लेकर दबंगों और पार्किंग कर्मचारी के बीच जमकर मारपीट हो गई। आरोप है कि दबंग युवकों ने अपनी कार नो पार्किंग जोन में खड़ी कर दी, जिसके बाद पार्किंग कर्मचारी ने लॉक लगा दिया। इसके बाद भड़के दबंग युवक पार्किंग कर्मचारी पर टूट पड़े और जमकर मारपीट की। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस के सामने भी आरोपी दबंगों का हंगामा जारी रहा। आरोपी अपने साथी को कार में लेकर जाना चाह रहे थे, लेकिन शराब के नशे में धुत आरोपी लगातार सड़क पर हंगामा करता रहा और राहगीरों को भी मारता रहा। पुलिस के समझाने पर भी आरोपी अपनी दबंगई दिखाते रहे। दबंगों की गुंडागर्दी का ये वीडियो वायरल हो रहा है। वहीं पार्किंग कर्मचारी की शिकायत पर तीन आरोपियों के खिलाफ सेक्टर बीस के थाने में मामला दर्ज किया गया और पुलिस अब आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
अगली खबर आपको दिखाते हैं किस तरीके से दो साल पहले कर्नाटक में हिजाब का जो मामला है वो तूल पकड़ता नजर आया था और एक बार फिर कुछ वैसा ही मामला जो है वो राजस्थान में सामने आया, जहां पर विधायक जी पहुंचे और उसके बाद उन्होंने छात्रों से बातचीत की। लेकिन देखते ही देखते मामला इतना बिगड़ गया, इसे देखने के बाद अब सवाल ही उठता है कि क्या एक बार फिर से हिजाब गैंग जो है वो एक्टिव होने लगा है।
देखिए, स्कूल में ड्रेस कोड की जगह हिजाब पहनने पर जब सवाल उठाया गया तो कैसे जयपुर में हिजाब के समर्थन में नैरेटिव तैयार किया गया है। रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। ये देखना और समझना आपके लिए जरूरी है कि किस तरीके से नैरेटिव सेट किए जाते हैं। देखिए ये रिपोर्ट।
माफी मांगने वाली कोई बात भी नहीं है, इसलिए मांगी भी नहीं जाएगी और इस प्रकार की हरकतें बर्दाश्त भी नहीं की जाएगी।
जयपुर में सोमवार सुबह सैकड़ों की तादाद में मुस्लिम छात्राएं सड़कों पर धरना देने उतरी। हाथों में तख्ती लिए एक सुर में नारा बुलंद करती रही, बार बार दोहराती रही, बाबा माफी मांगेगा। अब आपके मन में सवाल होगा कि ये बाबा कौन है, तो बता दें कि ये बाबा कोई और नहीं बल्कि जयपुर की हवा महल सीट से बीजेपी के विधायक बाल मुकुंद आचार्य। वही बाबा जो राजस्थान के चुनाव में जीत के बाद एक्शन में दिखाई दिए। अब उन्हीं बाल मुकुंद आचार्य से मुस्लिम छात्राएं माफी मांगने को कह रही हैं, लेकिन क्यों, इसका जवाब इन छात्राओं से ही सुन लीजिए।
कहा है कि हिजाब नहीं अलाउ करेंगे, ऐसे कैसे हिजाब अलाउ नहीं करेंगे वो लोग? कौन होते हैं वो? हिंदू मुसलमान करके आगे आ रहे वो।
हिजाब पहनी इन मुस्लिम छात्राओं का आरोप है कि आचार्य बाल मुकुंद हिंदू मुसलमान करना चाहते हैं, लेकिन पूरा सच ये नहीं है जो अभी तक आपने जाना और सुना है। अब आपको मामले का दूसरा पहलू भी बताते हैं, पहले ये वीडियो देख लीजिए।
क्या भी जाके क्या चक्कर लगा रखे हैं बच्चे ऐसे पैक कर के आप पीछे सांस भी आता नहीं मना मना किया स्कूल में तो बंद करो, अब अब बंद करवा बंद करो ना ये। इससे तो इन बच्चियों को बल्कि इनसिक्योर महसूस करेंगी, फिर ये घूंघट में आएगी कल को, तो कहना पड़ेगा। नहीं अब मैडम प्रयास करके हटवा देंगे। दोबारा दोबारा मैं तो कृपया।
बाल मुकुंद आचार्य जयपुर के गंगापोल इलाके में स्थित एक सरकारी स्कूल में एनुअल फंक्शन में पहुंचे थे, जहां कुछ छात्राएं हिजाब पहने हुई थी तो कुछ बिना हिजाब के। इसी को लेकर बाल मुकुंद आचार्य ने आपत्ति जाहिर की, जिसका असर ये हुआ कि सैकड़ों की संख्या में मुस्लिम छात्राएं सड़कों पर उतरकर नारेबाजी करने लगी।
लैंड फॉर जॉब मामले में lalu yadav की मुश्किलें, या कह सकते हैं लालू परिवार की मुश्किलें ही बढ़ी हुई हैं। lalu yadav से पटना में ईडी ने सवाल जवाब किया, आखिरकार lalu yadav को पेश होना पड़ा। बताया जा रहा है पचास सवाल इस दौरान उनसे पूछे गए हैं, दस घंटे की ये पूछताछ चली है।
तो देखिए, अब आज भी इसी पूरे मामले को लेकर पूछताछ आगे बढ़ाई जा सकती है और इस स्कैम में लालू के बेटे तेजस्वी यादव से भी ईडी की पूछताछ होगी। आपको बता दें lalu yadav से किस तरह के सवाल पूछे गए, किस किस का वो जवाब दे पाए, एक्सक्लूसिव तौर पर हमारी एक रिपोर्ट आपको दिखाएंगे।
Land for job scam मामले में लालू परिवार की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। कल पटना में ईडी ने लालू से करीब दस घंटे पूछताछ की, तो वहीं आज ईडी इस मामले में लालू के बेटे और बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव से पूछताछ करेगी।
ईडी ऑफिस में लगभग दस घंटे तक lalu yadav से पूछताछ हुई और दस घंटे के बाद lalu yadav ईडी ऑफिस से निकले हैं। बताया जा रहा है कि लगभग पचास सवाल lalu yadav से इस दौरान किए गए हैं, जिसमें अधिकतर सवालों के जवाब लालू ने हाँ या ना में दिया है।
दस घंटे पूछताछ के बाद जब lalu yadav पटना के ईडी ऑफिस से बाहर निकले तो कार्यकर्ता उन्हें घेर कर नारेबाजी करने लगे। दस घंटे में ईडी ने लालू से तकरीबन पचास सवाल किए, जिसमें कितने लोगों से जमीन लेकर रेलवे में नौकरी दी गई, जमीन लेकर रेलवे में किन पदों पर और कहां-कहां नौकरी दी गई, क्या इन जमीनों को बेनामी कंपनियों के नाम पर लिया गया, क्या बेनामी कंपनियां पत्नी, बेटा, बेटी, करीबियों के नाम पर थीं, परिजनों करीबियों के नाम पर जमीन ट्रांसफर करने का सच क्या है। ईडी सूत्रों के मुताबिक ज्यादातर सवालों का जवाब lalu yadav ने हाँ या ना में ही दिया है। ईडी सूत्रों की माने तो दस घंटे की पूछताछ के दौरान lalu yadav को चाय, नाश्ता, दोपहर का भोजन और शाम का नाश्ता दिया गया। इस दौरान उन्हें डॉक्टर की तरफ से लिखी हुई सभी दवाइयां भी निर्धारित समय पर दी गईं। यहां तक कि दवाइयों को खिलाने के लिए खुद उनकी बड़ी बेटी मीसा भारती को अकेले ईडी कार्यालय के अंदर आने की परमिशन दी गई थी।
देखिए, जब जब चुनाव करीब आते हैं, इस तरह के देश में जितने भी विपक्षी पार्टियां हैं उनके नेताओं को इसी तरह से परेशान किया जाता है, हैरेस किया जाता है इन एजेंसियों के द्वारा, चाहे वो ईडी हो, चाहे सी बी आई हो या इनकम टैक्स हो, उनके द्वारा उनको परेशान किया जाता है। जैसे जैसे चुनाव करीब आएगा लोकसभा का, और कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि जो लोग इस देश की कमान जिनके हाथ में है वो चौबीस को लेके काफी डरे हुए हैं।
मीसा भारती ने आरोप लगाए तो बीजेपी ने भी पलटवार करते हुए निशाना साधा है कि जो मुकदमे हैं उस पर कानून अपना काम कर रहा है।
लालू जी का परिवार आज उन पे मुकदमे चले हैं, तो इसलिए जहां एफ आई आर है, जहां मुकदमे चले हैं, जहां चार्जशीट है, वहां तो कानून जाएगा ना। तो इसमें कौन बड़ी बात है, कानून जाएगी। और कानून सबका एक समान से, एक नजरिए से सबको देखा करती है।
लैंड फॉर जॉब मामले में लालू से पूछताछ के बाद अब ईडी आज लालू के बेटे तेजस्वी यादव से पूछताछ करेगी। अब देखना होगा कि ईडी तेजस्वी से कितने सवाल और कितने घंटे पूछताछ करती है।
तो देखिए, एक तरफ लैंड फॉर जॉब मामले में जहां lalu yadav और उनके परिवार पर ईडी का शिकंजा कसने लगा, उनकी मुश्किलें बढ़ने लगी हैं, तो दूसरी तरफ झारखंड में भी हालात कुछ ऐसे ही है। झारखंड से लेकर दिल्ली तक में सवाल उठने लगे हैं। बहरहाल जमीन घोटाले को लेकर मनी लॉन्ड्रिंग केस में सी एम hemant soren पर ईडी का शिकंजा कसने लगा है।
बिल्कुल, और hemant soren इस दौरान गायब हो गए हैं, अंडरग्राउंड हो गए हैं। ईडी के सवाल जवाब से बचने के लिए अभी फिलहाल hemant soren कहां है ये किसी को नहीं पता। बीजेपी ने तो भगोड़ा तक hemant soren को कह दिया है। इसी से जुड़ी एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं, देखिए जरा।
कहां है C M Hemant Soren? E D C M Hemant Soren को झारखंड से लेकर दिल्ली तक तलाश रही है, लेकिन hemant soren कहां है ये अभी ईडी के लिए पहेली बना हुआ है। ईडी झारखंड में जमीन घोटाले को लेकर मनी लॉन्ड्रिंग केस में सीएम hemant soren से पूछताछ करना चाहती है। ईडी सोरेन को अब तक दस समन भी दे चुकी है। सोरेन से पूछताछ के लिए ईडी झारखंड से दिल्ली भी पहुंची, लेकिन पता चला कि वो सड़क मार्ग के जरिए झारखंड रवाना हुए हैं, लेकिन अब तक उनकी लोकेशन का पता नहीं चल सका।
hemant soren से संबंधित जो तमाम जो जगह है जहां hemant soren जा सकते हैं, चाहे वो इनका आवास हो या फिर आ, उनके जो पिता शिबू सोरेन का जो आवास है, वहां भी लगातार जांच की है। लेकिन hemant soren का अभी कहां है उसको लेकर के उनकी मौजूदगी का नहीं पता लग रहा है। लेकिन ईडी लगातार इस पूरे मामले को लेकर के छानबीन कर रही है। हालांकि झारखंड सरकार के द्वारा ये जानकारी दी गई है कि hemant soren जो है वो इकतीस तारीख को ईडी के सामने पेश होंगे।
ईडी ने दिल्ली में hemant soren के आवास पर जांच के दौरान बीएमडब्ल्यू कार को जब्त किया। सूत्रों के मुताबिक जब्त कार बेनामी संपत्ति से खरीदी गई बताई जा रही है। ईडी hemant soren को तलाश कर रही है, लेकिन झारखंड सरकार की तरफ से ईडी को मेल किया गया कि hemant soren इकतीस जनवरी को पूछताछ के लिए पेश होंगे। वहीं hemant soren पर झारखंड से बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने हमला बोला। सोशल मीडिया एक्स पर निशिकांत दुबे ने सीएम hemant soren को भगौड़ा बताते हुए कहा कि जांच एजेंसी का सामना करने की बजाय hemant soren भाग रहे हैं। इस बीच झारखंड में सियासी हलचल भी तेज हो गई। जे एम एम विधायकों को बैग्स के साथ रांची आने और इकतीस तक रांची में ही रहने को कहा गया, लेकिन सीएम hemant soren अभी कहां हैं, ये सवाल अभी बना हुआ है।
और चलिए बात करेंगे CAA की। ज्योति, याद होगा CAA को लेकर देश में पूरे कितना बवाल मचा था।
बिल्कुल
एक बार फिर से इसको लेकर केंद्रीय मंत्री Shantanu Thakur ने बयान दिया है और जैसे ही बयान सामने आने लगते हैं लगता है कि फिर से एक बार देश में बवाल मचने वाला है।
देखिए, CAA इतना सेंसिटिव फिलहाल ये पूरा मामला हो चुका है और Shantanu Thakur ने इसका जिक्र किया तो ममता दीदी गुस्से से लाल हो गई। लेकिन Shantanu Thakur ने ऐसा कहा क्या, ये रिपोर्ट में देखिए।
ভারতবর্ষে CAA লাগু হবে এই গ্যারান্টি আমরা আজকে এই মঞ্চ থেকে দিয়ে গেলাম।
आम चुनाव से पहले केंद्रीय मंत्री Shantanu Thakur का ये बयान आते ही सियासी भूचाल आ गया। mamata banerjee ने कहा कि CAA के नाम पर बीजेपी राजनीति कर रही है।
এটা ফ্যা ফ্যা ভোটের রাজনীতি করবার জন্য। আপনারা সবাই নাগরিক, আপনাদের সবাইকে নাগরিক হিসাবে আমরা স্বীকৃতি দিয়েছি, সমস্ত উদ্বাস্তু কলোনিকে স্থায়ী ঠিকানা দিয়ে দিয়েছি।
Shantanu Thakur दक्षिण चौबीस परगना में एक सार्वजनिक बैठक में भाषण दे रहे थे, तभी उन्होंने मंच से CAA लागू करने की गारंटी दे दी।
ভারতবর্ষে CAA লাগু হবে এই গ্যারান্টি আমরা আজকে এই মঞ্চ থেকে দিয়ে গেলাম।
আগামী এক সপ্তাহের মধ্যে ভারতবর্ষ, পশ্চিমবঙ্গ সহ ভারতবর্ষের প্রত্যেকটা স্টেটে C A A লাগু হবে।
C A A पर पांच साल पहले ही मुहर लग गई थी, ये अब तक लागू नहीं हो पाया है। आपको याद होगा कि C A A को लेकर पूरे देश में बवाल हुआ था, लेकिन अब सरकार इसे लागू करने के मूड में है।
मेरे गृह मंत्री जी पर पूरा विश्वास है, वो बोल के गए हैं कि C A A हम लागू करेंगे तो C A A जरूर लागू होगा।
C A A क्या है जिस पर सियासत जोर पकड़ रही है, तो सुनिए। C A A कानून के तहत पड़ोसी देश पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आने वाले अल्पसंख्यकों को भारत की नागरिकता मिल जाएगी। इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह से पहले आने वाले हिंदू, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध के साथ पारसी लोगों को C A A के तहत नागरिकता दी जाएगी। इसके लिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए हुए विस्थापितों को डॉक्यूमेंट्स की भी जरूरत नहीं होगी। C A A को लेकर साल दो हज़ार बीस से लगातार एक्सटेंशन लिया जा रहा था, लेकिन सरकार अब किसी भी हाल में C A A लागू करना चाहती है और इसीलिए सात दिन की गाइडलाइन भी दे दी गई है।
ভারতবর্ষে C A A লাগু হবে, এই গ্যারান্টি আমরা আজকে এই মঞ্চ থেকে দিয়ে গেলাম।
और चलिए अब आपको अगली खबर दिखाते हैं जो कि राजधानी दिल्ली से आ रही है। एक बार फिर से बहुत ही हैरान कर देने वाला वाकया, जहां इमाम को कैसे रामलला के प्राण प्रतिष्ठा में जाना भारी पड़ गया। दरअसल अब इमाम को जो मौलवी हैं उन्होंने ही फतवा जारी कर दिया है।
और फतवा जारी होने के बाद इमाम ने दो टूक जवाब दिया है। नफरत करने वालों को पाकिस्तान जाने की नसीहत तक दे डाली है। रिपोर्ट दिखाते हैं।
ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन के प्रमुख इमाम को राम मंदिर जाना भारी पड़ गया। मौलवियों ने उनके खिलाफ फतवा जारी कर दिया, तो इमाम ने फतवा जारी करने वालों को दो टूक में जवाब दिया और कहा कि जो मुझसे नफरत करते हैं वो पाकिस्तान चले जाएं।
अपने देश से प्रेम करता हूँ, मेरा इसलिए विरोध कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि शायद उनको पाकिस्तान चला जाना चाहिए। यहाँ पर मोहब्बत का पैगाम हमने दिया है, हमने कोई गुनाह नहीं किया है। राष्ट्र मंदिर था, हम वहाँ राष्ट्र मंदिर पे गए थे।
इमाम हिंद का मतलब ये है कि बहुत सारी चीज़ें राम जी की ऐसी हैं जो हमने उनकी जीवनी पढ़ी है तो अच्छी चीज़ें हैं, और हम भी उनको कहते हैं कि हो सकता है ये मैसेंजर ऑफ गॉड हो।
वी एच पी प्रवक्ता विनोद बंसल इमाम उमेर इलियासी के बचाव में उतरे और कहा कि कुछ लोगों को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा रास नहीं आई। कट्टरपंथी लोग इस्लाम को अपनी जागीर समझते हैं।
जो इस्लामिक बुद्धिजीवी हैं उनको इस मामले में अविलंब आगे आना चाहिए और ऐसा फतवा जारी करने वालों के विरुद्ध भी कोई फतवा जारी करना चाहिए जिससे दोबारा से कोई इस तरह का दुस्साहस न कर सके।
दरअसल बाईस जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा पर इमाम उमेर इलियासी को निमंत्रण मिला था, जिसके बाद इमाम कार्यक्रम में पहुंचे। इसके बाद मौलवियों ने इमाम के खिलाफ फतवा जारी कर दिया। अब इमाम ने मौलवियों को जवाब दिया है कि राष्ट्र सर्वोपरि है और अयोध्या मोहब्बत का पैगाम देने के लिए गए थे वो।
और खबर
बुलेटिन में और चलिए अब खबरों में आगे बढ़ते हुए आपको बात करते हैं बिहार की खबर की, जहां पर nitish kumar ने तो पलटी मार ली, लेकिन राहुल गांधी आज यहां पहुंचने वाले हैं और बिहार के पूर्णिया में वो देखिए किस तरीके से शक्ति प्रदर्शन करते नजर आएंगे।
तो राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो है वो बिहार पहुंचेगी। कांग्रेस ने nitish kumar को भी पता है निमंत्रण दिया था, लेकिन उसके पहले ही उन्होंने पलटी मार ली है। तो आज राहुल गांधी नीतीश बाबू को क्या संदेश देते हैं ये देखना भी जरूरी होगा। हालांकि कांग्रेस दावा कर रही है कि दो लाख से ज्यादा लोग जो है वो पहुंचने वाले हैं जब राहुल गांधी लोगों को संबोधित करेंगे। रिपोर्ट दिखाते हैं, देखिए जरा।
राहुल गांधी की न्याय यात्रा इस वक्त बिहार में है। यात्रा आज पूर्णिया पहुंचेगी। राहुल गांधी के साथ कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी होंगे। दोनों नेता सभा को संबोधित करेंगे। पहले ये कहा गया कि राहुल के साथ तेजस्वी यादव भी मंच साझा करेंगे, लेकिन ईडी के सामने तेजस्वी की पेशी को देखते हुए आज लालू परिवार का कोई भी सदस्य राहुल के साथ न्याय यात्रा में शामिल नहीं हो पाएगा। हालांकि कांग्रेस दावा कर रही है कि जनसभा में करीब दो लाख लोग पहुंचेंगे। इसके बाद ये यात्रा इकतीस जनवरी को कटिहार पहुंचेगी। एक फरवरी को अररिया होते हुए झारखंड में प्रवेश करेगी। राहुल की न्याय यात्रा के बीच बीजेपी I T cell के हेड अमित मालवीय ने मल्लिकार्जुन खड़गे का एक वीडियो ट्वीट करते हुए तंज कसा है।
सुने तो ही ज्ञान आता है, ज्ञान आए तो ही आप बोल सकते हैं। स्लोगन शाउटिंग मेरे लिए करे तो मैं खुश हो जाऊंगा। अरे
दरअसल खड़गे ओडिशा में सभा को संबोधित कर रहे थे। अमित मालवीय ने दावा किया कि खड़गे की सभा के दौरान लोग राहुल राहुल के नारे लगाने लगे और इसी को लेकर खड़गे भड़क गए। ट्वीट करते हुए अमित मालवीय ने कहा कि खड़गे और राहुल के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा। फिलहाल हकीकत क्या है ये कांग्रेस को ही बेहतर पता होगी।
और खबरों में आगे बढ़े उससे पहले आपको याद
को लेकर सुनवाई होनी है और इसी को लेकर देखिए काशी में शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद को नजरबंद कर दिया गया है।
स्वामी जी की मांग की वजह से प्रशासन ने उन्हें अपनी पैनी नजर में रखा है। क्या है स्वामी जी की मांग, स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद क्या कुछ कह रहे हैं, सब कुछ आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में।
ज्ञानवापी में ए एस आई सर्वे की रिपोर्ट सार्वजनिक होने के बाद से हिंदू पक्ष बार बार पूजा की मांग कर रहा है। पश्चिमी दीवार और वजूखाने का मामला पहले से ही कोर्ट में है और अब व्यास जी के तहखाने में पूजा पाठ की मांग को लेकर नई याचिका दायर हो गई है, जिस पर वाराणसी की जिला अदालत में आज सुनवाई होगी।
उसमें मूलतः ये मांग की थी कि जो व्यास तहखाना है जिसमें नवंबर नाइनटीन नाइंटी थ्री तक पूजा हो रही थी, उस तहखाने पर रिसीवर अपॉइंट किया जाए। मैं आपको बताना चाहता हूँ सत्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस को माननीय डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वाराणसी ने वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को रिसीवर के तौर पर नियुक्त कर दिया है और उसमें अभी आगे की सुनवाई होनी है।
बीती सत्रह जनवरी को व्यास जी के तहखाने को वाराणसी जिला प्रशासन को देखरेख के लिए सौंप दिया गया था, जिसके बाद से जो साक्ष्य सामने आए थे उनमें आठ तहखानों की बात सामने आई थी।
नहीं, तहखाना तो सिर्फ एक व्यास परिवार का है जिसपे इस समय रिसीवर नियुक्त हो चुका है सत्रह जनवरी के ऑर्डर से, और बाकी सुप्रीम कोर्ट में याचिका डाली आठ और तहखाने खुलवाने के लिए।
तो उधर ज्ञानवापी में पूजा पाठ करने को लेकर शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती भी सामने आए हैं। उन्होंने ज्ञानवापी परिसर में आदि विवेश्वरानंद की परिक्रमा की मांग की है।
हालांकि स्थानीय प्रशासन ने उनको इस परिक्रमा से रोक दिया गया है, क्योंकि पूरे इलाके में धारा एक सौ चौवालीस लागू है। साथ ही जो पूरा वो इलाका है वो प्रतिबंधित है। इसी के मद्देनजर फिलहाल उनको रोक दिया गया है। इस वक्त हम विद्या मठ के बाहर ही मौजूद हैं और यहाँ पर पुलिस की भारी इस वक्त मौजूदगी है। पूरे मठ के बाहर पहरा लगा दिया गया है। साथ ही उनसे ये निवेदन किया जा रहा है कि वो मठ से बाहर न निकले। साथ ही जो परिक्रमा की बात है, जो जिद है, उसको टाल दे। हमारे साथ बातचीत के लिए ए सी पी अतुल अंजान त्रिपाठी जी हैं। क्या उनकी मांग थी और क्यों रोका गया है उनको?
बाबा जी के द्वारा जो है केवीएम में मूल विश्वनाथ जी के चारों ओर परिक्रमा करने की बात बताई गई, जिससे क्रम में उनको अवगत कराया गया क्योंकि ये प्रकरण जो है अभी माननीय न्यायालय में विचाराधीन है और कमिश्नरेट में धारा एक सौ चौवालीस सी आर पी सी भी लागू है, तो बिना अनुमति के कोई भी इस प्रकार की परिक्रमा की जाने के उनको अलाउ नहीं है।
परिक्रमा पर रोक को लेकर शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती को कड़ी सुरक्षा के बीच उनके आश्रम में ही नजरबंद किया गया है।
डेढ़ साल पहले जब भगवान वहाँ पर पहली जांच हुई थी और उस समय शिवलिंग का प्रकट होना बताया गया था, तब हमने शंकराचार्य जी महाराज के आदेश से हम आए थे। उस समय वो हमारे गुरुजी शंकराचार्य जी महाराज थे, तो उस समय हम उनके आदेश से पूजा करने जा रहे थे, हमको रोक दिया गया, कहा कि आप न्यायालय में जाइए। हम न्यायालय में गए, हमने तो सम्मान किया। अब डेढ़ साल का समय बीत गया और पूजा भोग जैसे विषय पर डेढ़ साल से तारीख पे तारीख दी जा रही है, निर्णय नहीं किया जा रहा। हमने कई बार वकीलों के माध्यम से वहां पर कहा कि हमारी अर्जी को अगर आप योग्य नहीं समझते हैं तो खारिज कर दीजिए, ताकि हम ऊपर की कोर्ट में जाके अपनी बात कह सकें। तो खारिज भी नहीं किया जा रहा है और उस पर निस्तारण भी नहीं किया जा रहा है और भगवान की पूजा बाधित है। तो हमारे मन में इस बात की बड़ी पीड़ा है कि हम हमारे भगवान प्रकट हैं और हम उनकी पूजा नहीं कर पा रहे हैं। तो हमने सोचा कि जो कर सकते हैं वही कर लें। तो परिसर के अंदर जाने पर रोक है, परिसर में न जाते हैं, परिसर के बाहर ही चारों तरफ घूम करके परिक्रमा करके और दूर से भर नजर निहार करके प्रणाम कर लेंगे, तो उस पर भी रोक लगा दी जा रही है।
ज्ञानवापी परिसर में तकरीबन बानवे दिनों तक ए एस आई का सर्वे चला। इसके बाद ए एस आई द्वारा चार बार रिपोर्ट तैयार करने के लिए समय की मांग की गई। इसी रिपोर्ट के आधार पर हिंदू पक्ष ज्ञानवापी परिसर में पूजा पाठ की मांग कर रहा है।
और चलिए fit india के सुपरहिट बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन।